पुल्मावा अटेक में 40 जवानों की शहादत को याद करते हुए भोजपुरी इंडस्ट्री आज पूरी तरह से ठप है भोजपुरी ही नहीं बॉलिवुड इंडस्ट्री भी आज पूरी तरह से ठप है आपको यहां बता दें कि भोजपुरी इंडस्ट्री में भी काफी लोग ऐसे हैं जो इन सहीदों की शहादत को याद कर रहे हैं और साथ ही साथ जो बन पड़ रहा है अपने से उन्हें धनराशी की भी मदद कर रहे हैं इन सब में सबसे उपर नाम आता है पावर स्टार पवन सिंग का जी हां पावर स्टार पवन सिंग ने 25 लाख रुपे की धनराशी अपनी तरफ से शहीद परिवार वालों को दी है इन 40 शहीद परिवार वालों के लिए पवन सिंग ने 25 लाख की धनराशी दी है और साथ ही साथ अपना पूरा सपोर्ट इन परिवार वालों को दिया है आपको बता दे कि पवन सिंग के बाद खेसारी लाल यादव और दिनेस लाल यादव निरहुआ अपनी तरफ से एक बड़ी धनराशी इन शहीद परिवार वालों को दी है जिनोंने अपनी तरफ से शहीद परिवार वालों की मदद की है साथ ही साथ भूचपुरिया डिरेक्टर और प्रोडियूसर भी इस काम में पीछे नहीं है जिससे जो बन पड़ रहा है शहीदों के परिवार के मदद के लिए वो आगे आ रहे है ये सब देखकर ये सब कुछ लगता है कि बॉलिवुड ही नहीं इंडियन सिनिमा का हर एक जो प्रांतिय सिनिमा है जो छेत्रिय सिनिमा है सभी इस तरह के अटैक में देश के शाथ हैं देश के साथ खड़े हैं और साथ ही साथ शहीद परिवार वालों के साथ भी उनकी पूई समवेदना है भुचपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब परना बिल्कुन लब हो दो